Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जय हिंद जय भारत दोस्तों, आपका अपने channel electronics and mechanic study channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों हम आपको नीमी क्वेश्चन बैंक की फर्स्ट ईयर के क्वेश्चंस करवा रहे हैं जो कि आपके सीबीटी एग्जाम में 100% ही से क्वेश्चन आएंगे। तो आप क्या करें, इन क्वेश्चनों को अच्छे से याद कर लें। और हमारी जो क्लास चल रही है सेकेंड ईयर वालों की 4 बजे, जो छात्र सेकेंड ईयर में है उस क्लास को अच्छे से देखें, उसके काफ़ी हमने पार्ट करवा दिए हैं। और जो दोस्त छात्र इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिक और इलेक्ट्रीशियन के हैं तो उनका पूरा कंप्लीट कोर्स करवा दिया गया फर्स्ट ईयर सेकंड वालों का, तो उस कोर्स को अच्छे से देख लें, उनका सीबीटी 100% यहीं से क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों चलते हैं अपने सीधे प्रश्न पर। तो उससे पहले एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटे को ज़रूर प्रेस करें। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन दिया गया है, फीलर गेज का उपयोग क्या है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना जो फीलर जो गेज होता है उसका उपयोग क्या है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, यानी मिलने वाले भागों के बीच की गैप की जांच करना क्या होता है, फीलर गेज का काम होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि इस डायल कैलीपर में माप पड़े हैं, तो इसमें आपको माप पढ़ना है, चित्र में क्या होगी इसकी माप, चित्र देख सकते हैं। और ये रहे इसके ऑप्शंस, आप बताएं इसका क्या होगी माप। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number D is correct answer है, यानी 26.2 mm होगी। अगला क्वेश्चन है, एक गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या ऑपरेशन किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं क्या ऑपरेशन किया जाता है चार ऑप्शन में से। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number D is correct answer, यानी ड्रिलिंग का क्रमिक संचालन इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है कि वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर में स्टॉक का एक अभिन्न हिस्सा कौन सा है? तो आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है हमारा option number B is right answer, यानी कि डायल इसका करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है कि फाइल के एक्स के रूप में जो चिन्हित जो भाग है इसका आपको नाम बताना है क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जॉब को फिनिश्ड साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, सेकंड कट फाइल। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन दिया, किस फाइल में समानांतर किनारे पूरे लंबाई में होते हैं। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, यानी हैंड लाइफ इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन दिया गया, बेंच वाइज को बनाने की सामग्री यानी मटेरियल क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी है, कास्ट आयरन इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सी मार्किंग मीडिया मशीन से तैयार सतहों पर स्पष्ट रेखाएं प्रदान करती है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number B is right answer है, यानी कि प्रीसियन ब्लू इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, स्लॉटेड एंगल प्लेट में दिए गए स्लॉट का उद्देश्य क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number A is right answer, job को पकड़ने के लिए। अगला क्वेश्चन है, राउंड बार के केंद्र को चिन्हित करने के लिए किस कैलिपर का उपयोग किया जाता है। तो चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इसका बताना है राइट आंसर। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, जेनी कैलिपर। अगला क्वेश्चन है कि एक्स के रूप में चिन्हित भाग का आपको नाम बताना है। तो जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये एक्स से जो चिन्हित भाग है इसका नाम बताना है, और ये रहे चार ऑप्शन।
तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा है option number D correct answer, यानी फलक्रम इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं, इस कोणीय मापक यंत्र का आपको नाम बताना है। तो ये चित्र दिया गया, इस मापक यंत्र का आपको नाम बताना है और ये रहे आपके चार ऑप्शन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी है, यूनिवर्सल सरफेस गेज है। अगला क्वेश्चन है कि 10 डिग्री से ऊपर के संकीर्ण खांचे और कोण को भरने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। आप यहाँ देख सकते हैं। तो राइट आंसर हमारा option number B is right answer, आधी गोल फाइल इसका करेक्ट आंसर है। सॉरी दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हमारा है option number D is correct answer है, यानी कि नाइफ एज फाइल इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, उस दोष का नाम बताएं जब धातु के चिप्स फाइल के दांतों के बीच घुस जाते हैं। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number B is right answer, यानी फाइल की पिनिंग इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ऑयल ग्रेवेस को काटने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है। तो चार ऑप्शंस दिए गए हैं, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है option number C is right, right है, हाफ राउंड नोज छेनी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इस फाइल का नाम बताएं। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो राइट आंसर दोस्तों हमारा है option number B is right answer है, रिफ्लेयर फाइल है ये। अगला क्वेश्चन है कि इस वाइस का नाम क्या है। तो आपके सामने ये वाइस दी गई, इसका नाम बताना है और ये रहे आपके चार ऑप्शन।
तो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, पिन वाइज है ये। अगला क्वेश्चन है कि हैवी ड्यूटी वर्क के लिए किस ग्राइंडिंग मशीन का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा option number C is right answer है, यानी पेडिस्टल ग्राइंडर। अगला क्वेश्चन है, चेन ड्रिलिंग के बाद मटेरियल को अलग करने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है? तो आप बताएं चार ऑप्शंस में से राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो दोस्तों राइट आंसर है हमारा option number first is right answer, web छेनी का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि लकड़ी का काम करने वाले आरी के दांतों को तेज करने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number C is right answer है, यानी कि मिल सो फाइल का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हथौड़े का वजन को कहाँ दर्शाया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number C is right answer, cheek. अगला क्वेश्चन है, अगर चिंपिंग करते समय छेनी का निकासी कोण अशोषित कोण से कम है तो क्या प्रभाव होगा? तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, यानी कि कटिंग एज घुस नहीं सकती, छेनी फिसल जाएगी। अगला क्वेश्चन है कि टूटे बिना तन्यता बलों के प्रभाव का विरोध करने वाली धातु की प्रॉपर्टी का नाम बताएं। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा option number B is right answer, यानी टेनेसिटी।
अगला क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग को बताइए। तो आपके सामने एक्स से चिन्हित भाग है इस, तो आपको बताना है इसका नाम क्या है। ये रहे चार ऑप्शंस। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है एनविल, इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मैट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर की एक्यूरेंसी क्या है। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है zero point zero one M M. अगला प्रश्न है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग को बताएं। तो आपके सामने एक एक्स से चिन्हित भाग दिया गया है, इसका आपको नाम बताना है क्या है यहाँ पर। तो चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी, बिंदु कोण। अगला प्रश्न है, ड्रिल सेक में किस प्रकार का टेपर दिया जाता है। तो चार ऑप्शन है, मतलब इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, मोर्स टेपर। अगला प्रश्न दिया गया, मशीन स्पिंडल से ड्रिल और सॉकेट निकालने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है ड्रिफ्ट, इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, प्रतिबंधित स्थान में उपयोग किए जाने वाले टेप रिंच का नाम बताइए। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी है, टी हैंडल टैप रिंच। अगला प्रश्न है, I S O metric thread में M ten into one point five thread के लिए टेप ड्रिल आकार की गणना करें। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, eight point two M M इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है कि ड्रिलिंग ऑपरेशन में फीड की इकाई क्या है। तो आपको सामने चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना इसकी इकाई क्या है यहाँ पर देख के।
तो इसका जो राइट आंसर हमारा option number B is right answer है, एम एम बटे आर ई वी। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वर्नियर कैपी जो वर्नियर कैलिपर में एक्स के जो रूप में चिन्हित भाग का आपको यहाँ नाम बताना है। तो ये आपके सामने चार ऑप्शन है, आप इसका नाम बताएं क्या है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी है, डेप्थ बार। अगला क्वेश्चन है, संयोजन सेट में प्रोटेक्टर हेड की परिशुद्धता क्या है। तो चार ऑप्शन है, आप इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट 1 डिग्री। अगला क्वेश्चन है, एक ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता क्या है। तो चार ऑप्शन है, आप बताएं इसका राइट आंसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा option number C is right answer है, 0.002 mm प्रति 10 mm लंबाई। अगला क्वेश्चन है कि निशान देखने के लिए किस पंच का उपयोग किया जाता है। तो चार ऑप्शन है, आप देख सकते हैं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, डॉट पंच। अगला क्वेश्चन है कि उस कैलिपर का नाम बताएं जिसकी एक टांग एडजस्टेबल डिवाइड पॉइंट और दूसरा टोंग मुड़ा होता है। तो चार ऑप्शन है, हमारा इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, जेनी कैलिपर। अगला क्वेश्चन है कि सतह गेज में एक्स में जो रूप से चिन्हित भाग का आपको नाम बताना है। तो चित्र दिया गया है, इसमें जो एक्स से चिन्हित भाग है इसका आपको नाम बताना है। और ये रहे आपके सामने चार ऑप्शन। तो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number B is right answer है। अगला क्वेश्चन है, संयोजन सेट में जो एक्स के रूप में चिन्हित भाग का आपको नाम बताना है। तो यहाँ पर एक डायग्राम दिया गया है, आपको उसमें जो एक्स से चिन्हित जो भाग दिया गया उसका आपको आंसर बताना है। आप यहाँ देख सकते हैं चित्र को। और ये रहे चार ऑप्शन।
तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी है, इसे बोलते हैं प्रोटेक्टर हेड बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के डेटम का पालन किया जाता है? तो आपके सामने चित्र दिया गया है, इसमें किस प्रकार का डेटम का पालन किया गया है आपको बताना है चार ऑप्शन में से। तो राइट आंसर दोस्तों हमारा है option number first, edge datum का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, इस समानांतर ब्लॉक का नाम क्या है? तो आपके सामने एक ब्लॉक दिया गया समानांतर, यहाँ आप देख सकते हैं इसको, और ये रहे ऑप्शन। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हमारा option number D is right answer है, समायोज्य समानांतर ब्लॉक। तो दोस्तों ये हमारा पार्ट यहीं कंप्लीट हुआ, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।